नमस्कार दोस्तों, एक बार मैं फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं only ias foundation channel पर। दोस्तों आज हम इस सवाल पर डिस्कशन करेंगे जो मेरे पीछे लिखा हुआ है कि 12th के बाद कैसे हम यूपीएससी की प्रिपरेशन को स्टार्ट करें। ये सवाल कई बार बच्चों ने पूछा है, बहुत सारे लेक्चर्स जो मेरे गए हैं इस चैनल पे। एक ऐसा डाउट, इस प्रकार का डाउट मैं हमेशा देखता हूं कमेंट बॉक्सेस में जाके। हमेशा मुझे एक ऐसा सवाल मिलता है जहां पर बच्चे कहते हैं कि सर मैं 12th पास आउट कर चुका हूं या मैं फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज में हूं, मेरी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, मैं कैसे अपनी तैयारी को आगे बढ़ाऊं। तो 12th के बाद कैसे स्टार्ट करें UPSC Preparation, इस पे मैं आज आपको यहां पर डिस्कस करने जा रहा हूं। देखो यार, मैं बहुत ही प्रैक्टिकल तरीके से बात करूंगा आपसे, है ना, जो जेन्युइनली आपके कॉलेज के लिए या आपकी कॉलेज लाइफ के साथ सेट हो सकती है, ठीक है। और कहीं आपको लगे कि नहीं मेरे साथ तो ऐसा होता है, मेरे साथ तो वैसा होता है, मेरी कंडीशन ऐसी है, तो कहीं कहीं आप उसको अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हैं स्ट्रैटेजी को। वरना मोटे मोटे तौर पर इस एग्जामिनेशन को निकालने के लिए जो स्ट्रैटेजी चाहिए होगी मैं वो आपको बताऊंगा। मैं यहां पर यह चीज नहीं देखूंगा कि भाई एक्सेप्शनल केसेस क्या हैं कि मुझे कभी कॉलेज में ज्यादा काम मिल गया, है ना, मैं इन चीजों को फिर रूल आउट करूंगा, क्योंकि मेरे हिसाब से अगर टारगेट आपका civil services एग्जाम है तो बाकी छोटे-छोटे जो आपके हर्डल्स हैं वो आपको अपने आप तोड़ने पड़ेंगे या ब्रेक करने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करता हूं, डिस्कस करता हूं, बहुत ही बेसिक से चीजों का यहां पर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। देखो यार, सबसे पहली चीज, जब आप अभी कॉलेज में आ गए हो, फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज में हो, या फिर आप अभी 12th पास आउट किए हो, फर्स्ट ईयर कॉलेज में हो, या फिर आप फर्स्ट ईयर में हो, मतलब मैं इस वीडियो को बना रहा हूं आपके लिए ये टारगेट करते हुए कि अगर आप एग्जाम 2026 में देने जा रहे हो, आज से आप 3 साल बाद एग्जाम देने जा रहे हो, है ना, तो मैं ये आइडिया लेके चल रहा हूं कि आप ग्रेजुएशन 3 साल का कर रहे हो। अगर आपका ग्रेजुएशन 4 सालों का है तो आपके पास ऑफकोर्स एक एक्स्ट्रा साल हमेशा रहेगा, वो आपको बेनिफिट करेगा। लेकिन मान लीजिए कोई फर्स्ट ईयर ऑफ स्टूडेंट है और उसका भी 4 साल का ग्रेजुएशन है, तो उसके पास भी यहाँ से 3 साल का ही प्लान मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ। तो जब शुरू कर रहा हूँ, सबसे पहला स्टेप जो आपको अब करना है, आप 12th पास आउट हो गए हो, पहली स्टेप जो आप करना चाहते हो वो ये, सबसे पहली चीज जो मैं आपको बोलूंगा, नंबर वन, नंबर वन वो है सिलेबस को अच्छे से देखना। बार-बार इस चीज को मैं ना अपने आज की इस डिस्कशन में बोलूंगा ताकि आप over the period of this lecture या over the period of this video आप ये समझ पाओ कि क्यों सिलेबस इंपॉर्टेंट है। और सिलेबस के साथ-साथ जो सबसे पहले आपको करना है वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखना, अब चाहे वो आपके प्रीलिम्स के हों या वो आपके मेंस के हों। अब देखो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि पेपर देखो और सिलेबस देखो।
भले ही ना समझ में आए कुछ, लेकिन एटलीस्ट इतना तो समझ जाओगे ना। अगर यूपीएससी civil services exam की तैयारी करना जा रहे हो तो इतना एक्सप्लोर या इतना रिसर्च तो अपने आप कर सकते हो ना कि भाई पीवाईक्यूज देखें कैसे सवाल आए हैं, ये समझ में आएगा मोटे मोटे रूप में कि भाई कितने सवाल हिस्ट्री से आते हैं, कितने सवाल ज्योग्राफी से आते हैं, या क्या ट्रेंड रहा है। क्योंकि कभी-कभी आपने देखा पेपर पैटर्न में कभी आर्ट एंड कल्चर बहुत पूछ लिया गया, तो किसी साल इन्वायरमेंट पे बहुत सवाल आए, किसी साल करंट अफेयर्स की बाढ़ आ गई। तो आपकी ये अंडरस्टैंडिंग एटलीस्ट एक ये आपकी अंडरस्टैंडिंग बनेगी समझने में कि यूपीएससी है क्या, अंडरस्टैंडिंग यूपीएससी। अब मैं ये चीज क्यों बोल रहा हूं? मैं इसलिए बोल रहा हूं कि भाई आज मैं आपको खड़े होके यहां पर ये गाइडेंस दे पा रहा हूं, या मेरे अलावा फॉर that सेक कोई भी टीचर, कोई भी अध्यापक आपके सामने आके अगर आपको गाइड कर पा रहा है तो वो इसलिए कर पा रहा है क्योंकि उसने यूपीएससी को इतने सालों से देखा है। मैं भी यूपीएससी को इतने सालों से देख पा देखा हूं, तब मैं आज आपको बता पा रहा हूं कि कैसे आप तैयारी करो यूपीएससी की। तो स्टूडेंट्स की पहली गलती ये होती है कि वो अपने मेंटर्स को सुनते हैं, जैसे मान लो आप मुझे सुन रहे हो, या चलो मेरी बात हटा दो, आप किसी और को भी सुन रहे हो, तो वहां पर आप खाली उनको सुनते हो, वहां पर आपको ये मिलता है कि हाँ सबसे पहले आपको एनसीईआरटी पढ़नी है। लेकिन मैं आपको एक स्टेप और पहले बताना चाहता हूं, वो ये कि आप वो काम करो <clears throat> जो हम इतने टाइम में कर पाए हैं, या जो मेंटर्स जितने भी हैं वो कर पाए हैं। यूपीएससी को समझना, अब ऑफ कोर्स ऐसा नहीं है कि आप यूपीएससी पूरा समझ लोगे, है ना, हम इतने टाइम से समझने की कोशिश कर रहे हैं, पैटर्न चेंज होता रहता है, मतलब बेसिकली कुछ आइडिया रख लो कि यूपीएससी कैसे सवाल पूछता है, क्या लेवल है सवालों का, कितने सवाल आते हैं, कैसे वो पैटर्न बदल देता है, क्या कट ऑफ रही है हर साल, साल दर साल। मतलब आप किसी चीज की तैयारी करने जा रहे हो तो आपको उसका वेग आइडिया होना चाहिए। इसके अलावा सिलेबस आपको पता होना चाहिए, बार बार सिलेबस पर देखो, पढ़ो, कुछ समझ में नहीं आएगा मत आने दो, लेकिन जब भी प्रिपरेशन स्टार्ट करो एक महीने तक ये टाइम अपने आप को दो। वन मंथ आपको इस चीज में देना चाहिए, एक महीने आपको इस चीज में देने चाहिए कि आप इसका सिलेबस और इसके पीवाईक्यूज को बार बार देखते जाएं, पढ़ते जाएं। एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूं, एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं, जैसे अभी इस बार का 2023 का अभी आपका मेंस यहां पर हो रहा, चल रहा है, ठीक है। तो एक सवाल आया है हिस्ट्री में, और वो सवाल बेसिकली आप देखोगे तो एनसीईआरटी, ओल्ड एनसीईआरटी जो है, ओल्ड एनसीईआरटी जो आर एस शर्मा की थी, जिसको अभी हम लोग यहाँ पर इस इस चैनल पे पढ़ भी रहे हैं, इससे एक सवाल आया। और इस चैप्टर के लगभग मेरे ख्याल से चैप्टर नंबर फोर है, जहाँ से ये सवाल जो है बना है। या हम कह सकते हैं अगर हम इस चैप्टर को पढ़े होंगे तो हम उस क्वेश्चन का आंसर कर पाएँगे। अब पीवाईक्यू और सिलेबस देखने का फायदा क्या हुआ? फायदा ये हुआ कि मान लो आप पहले से पीवाईक्यू सिलेबस पीवाईक्यू सिलेबस देखते आओ, ठीक है, मान लो आज से कोई 2024 में मेरा कोई वीडियो देखेगा ये वाला, तो वो 2023 का पीवाईक्यू देखेगा, देख लिया उसे पीवाईक्यू, उसको सवाल पता चल गया यहाँ से आया हुआ है, या उसे देखा ही सवाल है कि हमने कहीं पढ़ा है। जब वो उस चीज की एनसीईआरटी पढ़ेगा तो वो उसको कनेक्ट कर पाएगा, ओ ये सवाल तो मैंने यहां देखा था और ये चैप्टर है जहां से मुझे लग रहा है कि सवाल बना हुआ है। बात समझ में आ रही है? क्या इंपॉर्टेंस है जब आप सिलेबस मेमोराइज करना चाहते चेक कर रहे हो यूपीएससी का, आप पीवाईक्यूज को ध्यान में रख रहे हो, बार बार देख रहे हो, ताकि जब आप कभी उसका कंटेंट पढ़ो, आप उसका बुक पढ़ो, कभी कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, फिर आपको याद आ जाए अरे यार ये सवाल तो इस तरह का मेंस में आया हुआ है, इस तरह इस तरह का सवाल तो प्रीलिम्स में पूछा गया है। तो जब आप पढ़ रहे होगे तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि पढ़ना कैसे है, किन चीजों पे यूपीएससी फोकस करेगा। आप कोई भी टॉपिक पढ़ रहे हैं एक्स वाई जेड, अभी सवाल आ गया ना, अब आप जब इस चैप्टर को पढ़ोगे चैप्टर नंबर चार, तो आपके दिमाग में रहेगा ओह यूपीएससी ने ऐसा सवाल 2023 के मेंस में पूछा हुआ है, तो मुझे इस चैप्टर को पढ़ते वक्त ये चीजें ध्यान देनी है। जैसे मैं आपको चैप्टर नंबर वन पढ़ाया, चैप्टर नंबर टू पढ़ाया, चैप्टर नंबर थ्री पढ़ाया, मैंने टू और थ्री दोनों चैप्टर में आपको बताया कि मेंस में सवाल यहां से बना हुआ है, इससे बना हुआ है। तो मैं क्यों बता रहा हूं पीवाईक्यू आपको? इसीलिए ताकि जब आप चैप्टर को पढ़ो तो आपके दिमाग में रहे कि भाई यहां पर इस प्रकार का सवाल बन सकता है। ये इंपॉर्टेंस है सबसे पहले सिलेबस और पीवाईक्यू को जानने की। बात समझ में आ रही है? और भाई देखो एक बात तुमको बता दें, ये सब काम तुम्हें करना पड़ेगा, ये ये रिसर्च करनी पड़ेगी, थोड़ा सा एक्सप्लोर तुम्हें अपने आप से करना पड़ेगा। कहीं तुमको मिल जा रहा है बहुत अच्छी चीज है, लेकिन करना पड़ेगा, क्योंकि देखो इस एग्जाम में चाहे मैं हूं चाहे कोई भी सीनियर टीचर आ जाए, आपका वो हाथ पकड़ के आपको सिलेक्शन नहीं दिला सकता। तुमको खुद पढ़ाई करनी पड़ेगी। हम तुम्हें उंगली पकड़ के नहीं खींच सकते, तुमको हम उंगली दिखा सकते हैं कि देख ये रास्ता है, इस पे चलना है तुझे। बात समझ में आ रही है आपको? आपको बात इस बात समझ में आ रही है कि करना आपको ही है, करना आपको है, वी कैन गाइड यू. और यहीं पर मेंटर्स की जरूरत लगती है। और पहला मेरा जो सजेशन एज अ मेंटर आप लोगों के लिए होगा वो यही कि अपने सिलेबस को चिपका लो दीवार पे और बार-बार उसको देखो। कल को कुछ पढ़ो अगर तो समझ में आए कि मैं पढ़ क्या रहा हूं, मेरे सिलेबस से इसका रेलेवेंस क्या है, क्योंकि इस यूपीएससी का सिलेबस या यूपीएससी का एग्जाम बहुत वाइड है। हमको यह समझना पड़ेगा कि जो हम पढ़ रहे हैं उसका रेलेवेंसी है भी मेरे सिलेबस से या मेरे एग्जाम से या नहीं। ये हम सिर्फ पढ़ते जा रहे हैं, बारह घंटे पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं पता ही नहीं, एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा पता ही नहीं। इसलिए पहला स्टेप जो मैं आपको बोलूंगा, सिलेबस एंड पीवाईक्यूज हमेशा सबसे पहले एक महीने तक इसी पर स्टिक रहो।
बात समझ में आ रही है? 12th के बाद कैसे स्टार्ट करें, सवाल है ना ये आज का, 12th के बाद कैसे स्टार्ट करें। मैं तुम्हें वो पहला कदम बता रहा हूं, ऑब्जेक्टिवली यही करना, ऑब्जेक्टिवली बता रहा हूं तुम्हें यही करना है। दूसरा स्टेप, दूसरा स्टेप, एक बार आप सिलेबस और पीवाईक्यूज जान चुके हैं, देख चुके हैं, मतलब ऑफकोर्स समझ में तो कुछ आया नहीं होगा, एकदम पैराबोला हुआ होगा, भाई ये कौन सा सवाल है, कुछ भी पूछ रहा है, लेकिन फिर भी देखो। दूसरा स्टेप एनसीईआरटी, एनसीईआरटी को पढ़ना शुरू करिए। एनसीईआरटी जो से हम लोगों की सीरीज भी चल रही है, तो आप इसको भी फॉलो कर सकते हो एनसीईआरटी, वरना अपने आप कर लो। किसी को लग रहा है सर तेज चल रही है, धीमे चल रही है, ऐसा वैसा, एनसीईआरटी पढ़ना शुरू करिए, एनसीईआरटी को आप स्टडी करिए। और जब मैं एनसीईआरटी बोल रहा हूं तो पहले जो आपको हिट करना है जिन एनसीईआरटीज को, वो है आपकी कोर एनसीईआरटीज या कोर सब्जेक्ट्स, जैसे कि यहाँ पर हो गया आपका हिस्ट्री, जैसे कि यहाँ हो गया आपका ज्योग्राफी, जैसे कि हो गया आपका पॉलिटी, जैसे कि हो गया आपका इको। पहले आप इन एनसीईआरटीज को पढ़ना शुरू करिए। और चूंकि दोस्त आप 12th पास आउट जस्ट हुए हैं, आप कॉलेज पहुंचे हैं, आपके पास समय बहुत है, है ना। अभी आप 2023 में आप जो है वो कॉलेज में आए हैं, यहाँ पर आपकी कॉलेज की एंट्री हुई है और यहाँ पर आप फर्स्ट ईयर में आए हैं, फर्स्ट ईयर। 2024 में आपका सेकेंड ईयर स्टार्ट होगा, है ना। 2025 में आपका थर्ड ईयर स्टार्ट होगा और वो चलेगा 2026 में आप जाके अपना अटेम्प्ट दे रहे होगे। टाइम देख लीजिए आपके पास कितना है, तो जल्दी शुरू करने का फायदा बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा। यहां से शुरू कर रहे हो, एक साल, दो साल, तीन साल, पूरे पूरे तीन साल है। इन तीन सालों को आपको अपनी स्ट्रैटेजी पढ़ाई को डिवाइड करना है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? देखो यार, क्या होता है अक्सर कि यहाँ पर लोग इतना सीरियस नहीं होते हैं। ये 12th पास आउट हुए, 12th से निकले, और यहाँ लोग इतना सीरियस नहीं होते हैं और वो अपनी कॉलेज लाइफ को बड़ा एंजॉय करने में लग जाते हैं। रात को 12 बजे दोस्त ने फोन कर दिया, चलोगे चाय पीने? हाँ चलेंगे। कहाँ? कटरा पे मिलो, कटरा पे रह, कटरा पे आओ, कटरा चौराहे पे, जो इलाहाबाद वाले लोगों को जानते होंगे। कोई दिल्ली वाले हैं तो मुखर्जी नगर पे आओ, बत्रा के सामने पहुंचो, चाय पियेंगे। और चाय पीने के नाम पे दो-दो घंटे निकल जाते हैं, एक एक दो-दो घंटा निकल जाएगा। ये इस तरह के आप यूजलेस कामों से बचिए कॉलेज में, इतने काम से बचिए आप। क्योंकि मैंने देखा है, मैं क्योंकि देखो हम लोग भी निकले हैं, ऐसा नहीं है ना कि हमने, हमने ग्रेजुएशन नहीं किया, किया है। कॉलेज में ये होता है, बहुत क्रांतिकारी बनने की कोशिश करते हैं। रात को तीन बजे, तीन बजे जाके प्रयाग पे जाके चाय पियेंगे, रेलवे स्टेशन में बैठ के डिस्कशन करेंगे, कोई डिस्कशन नहीं होता है।
है ना। तो इस तरह के एक्टिविटीज, सोशल मीडिया से दूर रहिए, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक, इनसे दूर रहिए। सोशल मीडिया, यूट्यूब जो आपके लिए फ़ायदेमंद है, जो आपको इफेक्टिव कुछ देगा निकाल के, उसको आप फॉलो करिए। यूट्यूब पे भी नहीं कि आप रील्स देखने लग गए, क्योंकि इन सब का एल्गोरिथम बड़ा गंदा है। एक बार आप एक प्रकार की रील देखने लग जाएंगे तो वही देखने को मिलेगा। इसलिए आप अपने समय को कॉलेज में बचाइए। आपको जो पढ़ाई करनी है अपने कॉलेज के टाइम पे, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं एवरी, आपको जो अभी फर्स्ट ईयर में आप हैं तो पहले साल में जो आप अपने कॉलेज की पढ़ाई देख रहे हैं वो आप कोशिश करिए कि आप four to five hours daily basis पे निकाल पाए। अब इतना करना ही करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए। कोई ये मुझे एक्सक्यूज मत देना कि सर मेरे यहाँ बहुत ज़्यादा क्लासेस चलती हैं, मैं दस दस घंटे कॉलेज करता हूँ, मेरे पास समय नहीं बचेगा। तो फिर आप छोड़ दीजिए, आप मत देखिए वीडियो को, छोड़ दीजिए, आप यहीं से आप वीडियो बंद कर दीजिए, चले जाइए। मैं कह रहा हूं चार से पांच घंटे देने हैं तो देने हैं, क्योंकि मैं भी कॉलेज, भाई कॉलेज में होता है काम, ठीक है, कॉलेज में क्लास हो रही है, बहुत बार फन एलिमेंट होता है, जा रहे हैं मस्ती में, क्लास नहीं भी हो तो भी चले जाते हैं, आज चलो पढ़ लिया, चार घंटे पढ़ लिए, पाँच घंटे, अब घूम के आते हैं। अरे मत जाओ घूमने, एनर्जी सेव करो, रहो और हॉस्टल के रूम पे। क्योंकि सीएसई की तैयारी में ये ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, मतलब ज़रूरी ऑफ कोर्स है कि आपको पढ़ना है, लेकिन ज़रूरी ये भी है कि पढ़ने के एनवायरनमेंट में रहना है। ब्रेक के नाम पे ये नहीं चाहिए कि उतना पढ़ लिया ब्रेक चाहिए, तो ब्रेक का मतलब ये नहीं होता है कि चाय पीने गए तो दो घंटे का ब्रेक हो गया। ब्रेक का मतलब ये नहीं होता है कि आप क्रांतिकारी काम करने लग जाएं, दोस्ती यारी बहुत निभाने लग जाएं, चले गए हॉस्टल मार हो गई है चले गए साथ में। ये सब तीन साल तक रहेगा, उसके बाद कोई नहीं पूछने आएगा अगर आप कुछ अच्छा नहीं कर रहे होंगे लाइफ में, कोई नहीं पूछेगा। बहुत सारे जो लोग यहाँ पर होंगे कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा जो कॉलेज पास आउट हो चुके हैं, बताएंगे वो आपको, बताएंगे कितने लोग आपसे कॉलेज में मिले थे और कितने अभी आपके साथ हैं, और आपको जेन्युइनली ये फील होगा कितना समय आपने खराब कर दिया। अगर आप, अगर कोई कॉलेज वाला यहाँ पर होगा, पास आउट वाला, वो कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। लेकिन जो अभी कॉलेज में आया है फर्स्ट ईयर में, चार से पांच घंटा निकालना है, चाहे तुम्हें उस दिन कम सोना पड़े। भाई ये मैं नहीं मान सकता कि कॉलेज आपको सातों दिन काम इतना कराएगा कि समय नहीं बच रहा है। हो सकता है दो दिन ऐसा हो जाए, लेकिन बाकी पांच दिन आपको अपना समय ये इतना निकालना ही निकालना है। चार से पांच घंटे आपको पढ़ने ही पढ़ने। जिस दिन कॉलेज में ज्यादा काम आ जाए, सेमेस्टर आ जाए, कुछ हो जाए, तो एटलीस्ट दो घंटा निकालो उस दिन।
लेकिन पढ़ो, निकालो। तो पहला स्टेप जो बच्चे यहाँ पूछेंगे कि सर कैसे प्रिपरेशन स्टार्ट करें, मैंने आपको बताया नंबर वन और नंबर टू। और तीसरा सवाल बिना आप लोगों के बताए कितने घंटे पढ़ना चाहिए, चार से पांच घंटे एवरेज एक बच्चे को पढ़ना चाहिए, चाहे आप कैसे भी हो, क्योंकि आपका बेसिक है अगर इलेवन ट्वेल्थ आपका आर्ट्स का रहा होगा तो थोड़ा आसान हो जाएगा, है ना, क्योंकि आप उस चीज़ को समझते हो। और अगर नहीं होगा तो भी आप चार से पांच घंटे पढ़िए, फोर टू फाइव आवर्स। इस चार से पांच घंटे का पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए ये भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो यार, जैसे मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं कि आप हमारे इस चैनल पे आप एक वीडियो डेली बेसिस पे आपको मिलती है एनसीईआरटी की, उस वीडियो की लेंथ डेढ़ घंटे के आसपास से दो घंटे के आसपास होती है। सिक्स से क्लास टेन तक की एनसीईआरटीज ऑलमोस्ट सबकी खत्म हो गई हैं, है ना, इकोनॉमिक्स की वो खत्म हो जाएगी। तो सिक्स से लेकर टेन तक की एनसीईआरटीज हो गई हैं। कब से शुरू किया था? मेरे ख्याल से मई मिड या मिड या मई लास्ट में स्टार्ट किया गया था। जून जुलाई अगस्त तीन महीने और साढ़े तीन महीने कुछ हुए हैं, है ना। और हम छः से लेकर दस तक की एनसीईआरटी कर चुके हैं, चाहे वो मेरे ख्याल से आ, हम हिस्ट्री की तो हो ही गई है, है ना, इकोनॉमिक्स की होती नहीं है, नाइन टेन से स्टार्ट, नाइन से स्टार्ट होती है, और मेरे ख्याल से पॉलिटी में हमने पढ़ा दी है, ज्योग्राफी जो है वो होगा आपका। तो मतलब ये है कि जो कोर आपके सब्जेक्ट्स हैं, अगर आप मोटे मोटे रूप में देखो, आप पढ़ना चाहो तो आप इनको छः से या मैं कह सकता हूँ सात से आठ मंथ्स, सेवन टू एट मंथ्स, या फिर बहुत है अगर तो सेवन टू नाइन मंथ्स में आप कवर कर सकते हैं। इतने में आप पीरियड में इसको कवर कर सकते हैं। चार से पांच घंटे में कैसे पढ़ना है, डेली बेसिस पे एक वीडियो मिल रही है उसको देखो। मैं ये मान के चल रहा हूं डेली बेसिस पे अगर आपको टू आवर्स की भी एक वीडियो अब मिल रही है, टू आवर्स की, तो मुझे लगता है इस दो घंटे की वीडियो कवर करने के लिए आपको at least three point five hours to four hours लगेंगे ही लगेंगे। मैं डबल टाइम लेके चल रहा हूं आप लोगों के लिए कि इतना तो आपको लगेगा ही लगेगा। नोट्स बनाते हुए इसमें क्या क्या होगा, वीडियो देखना है, वीडियो को देखना है, प्लस आपको नोट्स बनाने हैं। ये काम करना बहुत ज़रूरी है, नोट्स बनाना। क्यों? क्योंकि आप बार बार नोट्स नहीं बना पाओगे और बार बार आप सॉरी आप बार बार वीडियो नहीं देख पाओगे हर बार, ठीक है ना। ठीक है, बाद में आपने एक बार देख लिया, अगली बार आपने टू एक्स पे लगा के देख लिया, दो घंटे का वीडियो आपने एक घंटे में खत्म कर लिया, दैट इज ओके फाइन, कभी दोबारा देखने का टाइम है तो। वरना आप पहली बार में जब वीडियो देख रहे हो तो उसका नोट्स बनाइए, एनसीईआरटी बगल में रखिए, सामने लेक्चर देखिए, अपने नोट्स बनाइए। चार घंटे आपने अपने इसमें दे दिए, एक घंटा जो आपका बचता है, एक घंटे में आप और भी चीजें यहां पर एक्स्ट्रा कर सकते हैं। जैसे मैं कहूंगा फर्स्ट ईयर का जो आपका टाइम है, फर्स्ट ईयर जो होता है ना कॉलेज का फर्स्ट ईयर, ये वाला, ये वाला साल और ये वाला साल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। क्यों? क्योंकि इसमें प्रेशर कम होता है। यहां आते आते तो आपको लगता है ना कि अब मुझे अपना परसेंटेज ही मेंटेन करना है, तो आप थोड़ा सा इंग्रॉस हो सकते हो, बट हाँ ये पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां पर समय दो अपने लिए। देखो यार, बहुत सारे लोग होंगे जो यहाँ सीरियस नहीं होंगे, वो इस थर्ड ईयर खत्म होने के बाद ना वो यहाँ से सीरियस होना स्टार्ट होते हैं, या फिर वो जब इस थर्ड ईयर में आ जाते हैं तो थर्ड ईयर का जब आधा निकल गया तो वो यहाँ से सीरियस होना शुरू होते हैं। जब आप यहाँ सीरियस हो जाओ होना स्टार्ट करोगे तो ये अटेम्प्ट निकलना नामुमकिन हो जाएगा या बहुत टफ हो जाएगा। फिर आप इस अटेम्प्ट के बाद आप 27 देखने लग जाओगे, और ध्यान रखना कि 27 के अटेम्प्ट में अब आप बेरोजगार हो। खानदान वालों को तो बता दिया था हमने कि आईएएस की तैयारी कर रहे हैं, अब प्रेशर फील करोगे, फैमिली प्रेशर्स, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, marriage pressures, economic pressure, financial pressures, है कि नहीं? उस प्रेशर के बाद या वो चीज आने के बाद आप फेस करना चाहते हो, पढ़ाई स्टार्ट करना चाहते हो अपनी, या फिर आप अभी से वो काम करना चाहते हो। देखो घिसना पड़ेगा, वो घिसाई कब करना चाह रहे हो ये आपके ऊपर है। बहुत सारे लोग हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करते हैं, इतने सारे लोग एग्जाम देते हैं, उसमें से मात्र मैं बताऊं 20% ही लोग हैं जो एक्चुअल कंपटीशन में होते हैं, बाकी 80% सिर्फ फॉर्म भरते हैं, अस्सी फॉर्म भरते हैं, मुखर्जी नगर और करोल बाग में और प्रयागराज में घूमते रहते हैं। मेरा पॉइंट किसी को हर्ट करने का नहीं है, मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि सीरियसनेस जो है वो देर से आती है लोगों में, वो देर आप मत करिए। आप 12th के बाद अगर स्टार्ट कर लेते हैं इमीडिएटली कॉलेज के बाद, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए तो भी बहुत फायदा आपको मिल जाएगा। 4 टू 5 आवर्स, इसके बाद मत सीरियस होइएगा, फिर ये वाला अटेम्प्ट चला गया। यहां से शुरू करने का फायदा ये है कि आप पहला साल खत्म होने से पहले आप अपनी कोर एनसीईआरटीज को खत्म कर चुके होंगे, प्लस आपका जो 1 घंटा बचा उस 1 घंटे में आप कोई करंट अफेयर्स की या फिर कोई अखबार या फिर न्यूज चैनल, इनको फॉलो करिए। न्यूज चैनल में आप यहां पर 1 आवर का जो समय आपको यहाँ शेष बचता है, या फिर किसी को अगर 4.5 घंटे लग रहे हैं, 30 मिनट का समय शेष बचा, जो भी हो, thirty minutes, thirty minutes to 1 hour, जो भी समय यहां पर बचा हुआ है आप लोगों के पास, उसमें आप करंट अफेयर्स से अवेयर रहिए। उसके लिए आप चाहे राज्यसभा का चैनल देख लीजिए, चाहे आप कोई भी न्यूज़ चैनल देखिए, लेकिन न्यूज़ चैनल को सिर्फ न्यूज़ के लिए देखिए, व्यूज़ के लिए मत देखिएगा। इस प्रकार से आप अपने कॉलेज के फर्स्ट ईयर को बहुत ही फ्रूटफुल तरीके से निकाल सकते हैं। एक लड़का था जिसका अभी नीट में सिलेक्शन हुआ था PW से ही, ठीक है, जम्मू कश्मीर का लड़का था वो, उमर उसका नाम है आई थिंक, ठीक है। उसका फ़ोन मेरे पास आया एक दिन, तो कहा कि सर मैं कॉलेज में हूँ और मेरा एडमिशन हो चुका है, मैं यहाँ सेटल हो गया हूँ, मेरी पढ़ाई चल रही है कॉलेज के अंदर, लेकिन अभी मेरे पास दिन में 4 से 5 घंटे बचते हैं। उसने बोला कि 3 से 4 घंटे, 4 से 5 घंटे, तीन बोला, ऐसे बोला उसने कि इतने बचते हैं, तो मैं कैसे स्टार्ट करूँ तैयारी।
तो मैंने उसको भी ये समझाया कि पहले यार दोस्त एक काम कर, सिलेबस देख लो और एनसीईआरटी फॉलो करना शुरू करो। सबसे बेसिक यही है। मैं पक्का कह रहा हूं कि आज से जब वो अपना ग्रेजुएशन खत्म कर रहा होगा तो उसकी तैयारी बहुत हद तक पूरी हो चुकी होगी। यही आपको करना है, ये आप ऐसा ध्यान रखिएगा। आप जब एक साल बीतेगा तो आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, इन सबकी एनसीईआरटी आप कवर कर चुके होगे। जब आप ये कवर कर चुके हो तो इसका मतलब ये है कि अब आप कुछ भी यहां पर देखो, पढ़, पढ़ चुके हो इतना, तो अब आप पढ़ चुके हो तो आपको पीवाईक्यू समझ में आ रहे होंगे। ओहो, आप मान लीजिए आप हिस्ट्री का कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, आप पॉलिटी का कोई चैप्टर पढ़ रहे हो, तो आप रिलेट कर पाओगे, हाँ ये चैप्टर तो मैंने पढ़ा था, मतलब ये मैम ने पढ़ाया है, ये सर ने पढ़ाया हुआ है, और ये तो उस साल पीवाईक्यू में आया है। तो इससे आप ये रिलेट कर पा रहे हो कि पढ़ना क्या है और पढ़ना कैसे है, किस टॉपिक पर सवाल किस प्रकार से यूपीएससी ने पूछा है पहले से। तो आप अपनी प्रिपरेशन जब आप कोई टॉपिक पढ़ोगे तो आप उस डायरेक्शन में ही पढ़ोगे जिस डायरेक्शन में यूपीएससी ने पूछा है। समझ में आ रहा है? इस वाले स्टेप का, पहले स्टेप का रेलेवेंस क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, बहुत important. Don't jump to NCERT directly, देखो पीवाईक्यू, ताकि जब पढ़ो एनसीईआरटी तो पीवाईक्यू समझ में आ जाए, अच्छा इससे सवाल ऐसे बन सकता है, ऐसे बन सकता है। क्योंकि अक्सर ये होता है लोग एनसीईआरटी पढ़ते हैं और जब पेपर अटेम्प्ट करते हैं तो वहां कंफ्यूज हो जाते हैं, यार ये पढ़ा था कि ये पढ़ा था। क्योंकि यूपीएससी प्रीलिम्स में आपको ओनली, ऑल, नन इन सब वर्ड से खेल जाएगा, वहां वो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी मांगेगा और आपने उसको एंगल, एंगल से पढ़ा नहीं, मेंस के अंदर बहुत अलग तरीके से सवाल पूछेगा। जब पढ़ लोगे तो आपको इसका रेलेवेंस समझ में आ जाएगा। तो पहले साल में, फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज में जब आप स्टार्ट कर रहे हो, आपका अभी सवाल यही है ना, how to start preparation, जो मैं डिस्कस कर रहा हूं वो यही कर रहा हूं, मैं आगे तक नहीं जाऊंगा, लेकिन एक वेग आपको एक, एक ब्रॉड आउटलाइन दे दूंगा कैसे पढ़ना। लेकिन जब स्टार्ट कर रहे हो तो ऐसे स्टार्ट करो, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी को देखो। इससे क्या होगा कि जब एक बार यही पढ़ लोगे तो अब आपको करंट अफेयर्स सेंस बनाने लग जाएगा। मान लीजिए किसी स्टेट में गवर्नर को हटा दिया गया, तो अब आपको समझ में आएगा कि गवर्नर कैसे अपॉइंट होते हैं, कैसे हटाए जाते हैं, क्योंकि कोई हटाया गया तो कोई नया अपॉइंट भी होगा। तो आपको करंट अफेयर्स यहाँ पर रेलेवेंट लगने लग जाएगा, अच्छा इस स्टेट में हटाया गया, ओहो ऐसा ऐसा होता है, ये हुआ, तो आपको रेलेवेंस समझ, रेलेवेंस समझ में आएगा। आप पढ़ चुके हो इकोनॉमिक्स की एनसीईआरटी, तो आपको कभी आरबीआई की by bi monthly monetary policy आई तो आप समझ पाओगे, आप कुछ की एलिमेंट समझ पाओगे, कुछ की वर्ड्स को समझ पाओगे। समझ में आ रहा है? तो आप यहाँ पर सात से नौ महीने के अंदर आप इस एनसीईआरटी को यहाँ पर एटलीस्ट कवर कर सकते हो, ठीक है। इतना समय आपके पास फिर भी रहेगा प्रैक्टिकली कि आप अपने कॉलेज को टाइम देंगे, है ना, क्योंकि वो समय भी ऐसा नहीं है कि हाँ आ, बिल्कुल आपको ऐसे डिवोट कर देना है, आपकी लाइफ का पार्ट भी है, तो आप उसको भी आप अच्छे से व्यतीत कर पाए। लेकिन मेरा मानना ये है कि भाई जब कोई चीज़ आप बड़ी आप टारगेट कर रहे हो, आप बड़ा कुछ सोच रहे हो, तो भाई वो एग्जाम भी आपसे कुछ डिमांड करेगा, कुछ सैक्रिफाइसेस मांगेगा। एंड यस, मुझे कोई दिक्कत नहीं है कहने में कि जब आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो तो वहाँ सैक्रिफाइसेस मांगता है, है बिल्कुल है, बिल्कुल है।
बिना सैक्रिफाइसेस के इस एग्जाम को मतलब आप नहीं सोच सकते, क्योंकि आप भारत की एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जाने की बात कर रहे हो, आप हिंदुस्तान को चलाने की बात कर रहे हो। आपको भी हम जब यहाँ ट्रेन कर रहे हैं तो हम इसीलिए एंगल से ट्रेन करेंगे कि आप भारत को तीन साल बाद चला पाओ। उस ट्रेनिंग में टाइम लगेगा ना, तो ये मान के चलो कि आपको समय भी लगेगा तैयार, अपने आप को तैयार करने में, और अपने आप को आपको इतना समय देना चाहिए। ये समय कब देना चाह रहे हो? When you have to start, आपको कब वो आपको डे वन बनाना है कि हाँ आज से डे वन हो गया है, मैंने आज से पढ़ना शुरू कर दिया। Day one, day two, daily लिखो अपने पास, देखो कब आपका डे छूट गया, डे थ्री छूट गया, देखो कितना दिन आप स्ट्रीक फॉलो कर रहे हो। समझ में आ रहा है? तो डे वन से शुरू करना है, it has to be day one और it has to be one day, या तो किसी एक दिन होगा जब आप शुरू करोगे। तो ये आपको डिसाइड करना है कि आप यहीं से करना चाहते हो, यहां से कर रहे हो, आराम से चुपके चुपके कर सकते हो बिना किसी को बताए। मत बताओ किसी को, डोंट टेल एनीवन कि मैं तैयारी कर रहा हूं। पागल बने रहो, पागल, पता नहीं चलना चाहिए तैयारी, ये तैयारी करेगा, लोगों को ऐसा लगना चाहिए इसके बस की भी है। इससे आप प्रेशर अवॉइड कर सकते हो, आप लोगों के एक्सपेक्टेशंस कम रख सकते हो। एक्सपेक्टेशंस आपके ऊपर प्रेशर डालेगी, ये लोग नहीं समझते हैं, बट ऐसा होता है। फर्स्ट ईयर ऑफ कॉलेज में आपका स्ट्रैटेजी यही रहनी चाहिए। हाउ टू बिगिन में मेरा जवाब यही हो गया। लेकिन हाँ, जैसे आप नौ मंथ के बाद आप अपने एग्जाम्स को, जो आपके सेमेस्टर एग्जाम्स आप उनको समय दीजिए अपना, है ना, मैं इसको भी नहीं कहूंगा, हाँ वहां समय दीजिए। फिर आप सेकंड ईयर में आ रहे हैं तो सेकंड ईयर में अब आप इन्हीं की स्टैटिक बुक्स पढ़ सकते हैं, जो स्टैंडर्ड बुक्स है, सॉरी, जब आप सेकंड ईयर में आ रहे हैं तो आप यहाँ पर इनकी फिर स्टैंडर्ड बुक्स को फॉलो कर सकते हैं, जो इनकी स्टैंडर्ड बुक्स हैं। और स्टैंडर्ड बुक्स में भी आप वही तरीका अपनाइए, ठीक है ना, जो पढ़ लिया है। अब देखो पैरेलल सब चीजें चलेंगी, जो एनसीईआरटी पढ़ ली, जो स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रहे हैं, अब साथ में साथ में कोशिश करिए कि अब आप आधा घंटा एक घंटा ज्यादा ना पढ़ के आप आंसर राइटिंग करिए, कुछ कुछ आंसर लिखिए, लिखिए डेली एक आंसर लिखिए, हर कोई भी सब्जेक्ट से जो पढ़ा है, जो टॉपिक तैयार हो गया उसका एक आंसर राइटिंग करिए, लिखिए एक आंसर लिखिए। भले सोचो कि ये काम तुम डेली करोगे तीन सौ तीन, तीन साल तक, नौ सौ दिन तक ये काम करोगे अगर तुम, सोचो नौ सौ आंसर लिख लोगे। इमेजिन करो ना, इस डेटा पे खेलते हैं, लेट्स टॉक ऑन डेटा। नौ सौ क्वेश्चन तुम लिख लोगे, डेली एक आंसर लिखोगे तो लिखो, कुछ भी लिखो, डेली एक आंसर लिखो बस। समझ में आ रहा है? और जब भी आप तैयारी करो तो कोशिश ये करो कि जैसे मैंने बोला सात से नौ महीने जो समय बचा है, कोशिश ये करो कि आपकी अगर दो महीने की, डेढ़ महीने की पढ़ाई हो गई है तो दस दिन रिवीजन को दे दो, नहीं पढ़ेंगे आगे, जो पढ़ा है वो रिवाइज करेंगे। क्योंकि अक्सर शिकायत ये आती है कि सर भूल गए जो पढ़ा था। इसीलिए इंपॉर्टेंट है कि जो पढ़ा है उसको भूलना नहीं है। अभी जल्दी शुरू कर रहे हो, टाइम है कि हम पंद्रह दिन हॉल्ट करके पढ़ सकते हैं, जल्दी स्टार्ट कर दिया ना तो हम पंद्रह दिन रिवाइज कर सकते हैं।
कुछ नया नहीं पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे। एडवांटेज कैसे है? क्योंकि जल्दी स्टार्ट किया, इसलिए 12th के बाद ऐसे स्टार्ट करो, जल्दी शुरू कर सकते हो। बात समझ में आ रही है आपको इस तरह से। और जब आप अपने सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में आ रहे होंगे तो यहाँ पर आप अपने ऑप्शंस पे ध्यान दें। सेकेंड ईयर में है तो सेकेंड ईयर में आप स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ रहे हैं, आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं, वेल एंड गुड। लेकिन इसके अलावा और भी एनसीईआरटीज हैं जो आपको बीच बीच में इनकलकेट करनी पड़ेंगी, जैसे एनवायरनमेंट के ऊपर आप कुछ किताबें पढ़-, पढ़ना पड़ेगा आपको, है ना, आपको आर्ट एंड कल्चर के ऊपर पढ़ना पड़ेगा आपको, है ना, ये सब चीज़ें बीच बीच में आएंगी। आपको साइंस एंड टेक के ऊपर पढ़ना पड़ेगा आपको, है ना, आपको और भी टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर आपको यहाँ पर अपनी स्टडीज करनी पड़ेंगी, है ना। और थर्ड ईयर में है अब आप, सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में है, तो अब आप अपने ऑप्शंस पे फोकस कर सकते हैं। ऑप्शंस तो आप स्टार्ट करिए पहले तो, क्योंकि ये आज का वीडियो का डिस्कशन मेनली ये है कि यू हैव टू स्टार्ट, कैसे शुरू करें, है ना। स्ट्रैटेजी के लिए हमारा ऐसे कई बार डिस्कशंस हो चुके हैं, अ, कई बार बताया गया कैसे पढ़ना है, कभी और डिस्कस भी कर लेंगे, लेकिन फर्स्ट ईयर की स्ट्रैटेजी ये मान के चलिए अभी, ठीक, हर, हर साल एक एक टारगेट लेके चलिए आप। और एक बात ध्यान रखना कि जब इस टारगेट को अचीव करना है तो आपको जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वो होगा डिसिप्लिन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि ये एक स्प्रिंट रेस नहीं है कि हमको बारह घंटे पढ़ लिए एक दिन में, हमने खड़े होके बैठ के पढ़ लिए बारह घंटे, अगले दिन गायब हो गया, ऐसा नहीं करना है। डेली पढ़ो चार से पांच घंटे, क्योंकि दिस एग्जाम, ये जो सीएससी का एग्जाम है ना, ये आपका एक मैराथन रेस है, ये आपकी मैराथन रेस है, है ना, ये आपकी स्प्रिंट रेस नहीं है, ये स्प्रिंट रेस नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये मैराथन रेस है। कोई नहीं निकाल पाया है छह महीने पढ़ के, कोई नहीं निकाल पाया, एक साल में बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए आपको मैराथन रेस दौड़नी है। तीन साल तक आपको लगातार पाँच साल पाँच पाँच घंटे पढ़ना है। इमेजिन करो आप एक दिन में आप पाँच घंटे पढ़ पा रहे हो, अगर एक दिन में तीस दिन में आप एक सौ पचास घंटे पढ़ पा रहे होगे, इंटू आप बारह कर लो तो आपको समझ में आ रहा है बारह जीरो जीरो, बारह पंजे साठ, छः, अठारह सौ आवर्स आपकी पढ़ाई हो रही है, ठीक है। फिर आप इंटू थ्री कर लो तो आप समझ पा रहे हो कि कितने घंटे पढ़ पा रहे हो। बट ये तब पॉसिबल होगा, मतलब इस मैराथन को दौड़ने के लिए आपको जो चाहिए है वो है डिसिप्लिन, आपको जो चाहिए है इसके साथ वो है डेडिकेशन, और आपको जो चाहिए है डेडिकेशन के साथ सबसे इंपॉर्टेंट वो है डिवोशन। मैं डिवोशन को सबसे इंपॉर्टेंट क्यों कह रहा हूं, क्योंकि डिवोशन का मतलब क्या हो गया, आप एक भक्त हो गए, भक्त।
और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आप धार्मिक रूप से रिलीजियस कॉन्टेक्स्ट में भक्ति बोलते हैं ना, भक्ति है, तो आपको भी धर्म के नजरिए से देखें या फिर आप द-, आप जो रिलीजियस एंगल के रूप में आप जो भक्ति की बात करते हैं, वो एंगल आपको अपनी पढ़ाई के लिए लेके आना है, स्टडीज के लिए लेके आना है कि आपको पढ़ाई का यहाँ पर भक्त बनना पड़ेगा। क्योंकि भक्ति मतलब आंख बंद करके बस पढ़ रहे हैं, विश्वास कर रहे हैं, कर रहे हैं। भक्ति ऐसी होती है ना कि कितने भी एडवर्स कंडीशंस हो, भक्त होगा तो वो ईश्वर के लिए कुछ भी करेगा। वैसे ही आप अगर आपको भक्ति करनी, क्योंकि एक बार आपके अंदर ये डिवोशन आ गया पढ़ाई के लिए, civil services एग्जाम के लिए, सवाल पूछो अपने आप से, how badly you want it, how badly you want it. ये सवाल पूछो अपने आप से, आप कितनी बुरी तरह से, कितना आप, कितना आप चाहते हैं कि आप आईएएस अधिकारी बन जाएं। देश चलाओगे यार, ट्रेन करना पड़ेगा, ट्रेन होना पड़ेगा उतना देश चलाने के लिए। How badly you want it. एक बार ये चीज मिल गई तो आपका डेडिकेशन भी दिखेगा पढ़ने में और फिर आप डिसिप्लिन भी रहोगे, क्योंकि लंबा मैराथन रेस दौड़नी है अगर आपको, तो ये काम करेगा, ये काम करेगा आपका। बात समझ में आ रही है? सो, कुछ ये तरीके हैं जो यहाँ पर मैंने आपको बताए, है ना। इस पे और डिटेल से बात कर सकते हैं। फर्स्ट ईयर का तरीका आपको पता होना चाहिए। मैं फर्स्ट ईयर की बात कर रहा हूँ क्योंकि हम अपने टॉपिक से डिबेट नहीं कर रहे हैं। मेरा जो टॉपिक था वो यही था, 12th के बाद कैसे स्टार्ट करें UPSC Preparation. तो मैंने आपको स्टार्ट करने का तरीका बता दिया। नोट्स बनाइए, एनसीईआरटी करिए और सबसे पहले जो स्टार्ट का तरीका है, सिलेबस, पीवाईक्यूज, वो सब देखिए और इतना समय निकालिए। Don't give me excuses in the comment box. Comment box में एक्सक्यूज नहीं मिलना चाहिए मुझे कि मेरे यहाँ तो ऐसा होता है, कॉलेज में ऐसा होता है। कितना भी हो जाए हमको पता है कि कैसा होता है। 4 से 5 घंटा निकालना है, भले तुम कम सो या तो अपनी दोस्ती यारी खत्म कर दो, मैं कोई परवाह नहीं करूंगा कि सर कोई सोशल लाइफ नहीं होनी चाहिए, मैं I don't care. मतलब मेरा ये है कि तुम्हें ये सोशल लाइफ एक दिन खत्म करनी है प्रिपरेशन के लिए, चाहे तुम कॉलेज टाइम में उसको देख लो, चाहे तुम कॉलेज टाइम के बाद जब तुमको, तुम पे प्रेशर आएगा कि भैया अब तो कॉलेज भी निकल चुका है और अब मैं बेरोजगार हूँ, घर में कंडीशंस ऐसी हैं, मैं कितने टाइम तक बाहर रह के किराया दूंगा पीजी का, है ना, घर वाले पैसे भेजेंगे, नहीं हुआ सिलेक्शन फिर अगले साल आ जाऊँ उसी चीज़ में। भाई कॉलेज के साथ साथ ही तैयारी कर लोगे इतना तो मैं कहता हूँ मान लो अगर वैसे ईश्वर करे सबका निकल जाए, क्लियर हो, लेकिन मान लो कोई 3 साल के बाद भी फर्स्ट अटेम्प्ट में अपने सक्सेसफुल नहीं हो रहा है तो भी वो बहुत कुछ सीख चुका होगा, 4 साल में एकदम पक गया होगा। दूसरा अटेम्प्ट जो उसका होगा वो डेफिनेटली आपका ही होगा। वैसे मैं ऑब्वियसली फर्स्ट, फर्स्ट अटेम्प्ट में सब कोई निकाले, क्योंकि देखो है ऐसा नहीं कि लोग निकालते हैं, बिल्कुल निकालते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट में पहली बार फॉर्म भरते हैं और पहली बार, ऐसा डेटा भी है, 5% लोग हैं, 8% लोग हैं जो फर्स्ट अटेम्प्ट वाले होते हैं, 10% लोग हैं जो पहली बार निकाल देते हैं।
समझ में आ रहा है? इसलिए आप भी उनमें से एक हो सकते हो। तो दोस्त इसी के साथ जो है मैं यहाँ पर आज अपने सेशन को एंड करूँगा और जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हैं, आप वो बताइए। और ये डिमांड मत करो यार कि सर दो वीडियो आने चाहिए, तीन वीडियो आना चाहिए डेली बेसिस पे। यहाँ पर पढ़ाई आप देख रहे हो ना कैसे हो रही है, मैं बता दिया आपको तरीका क्या है। फर्स्ट ईयर में आप कॉलेज में आए हो, क्या तरीका है, आप उस हिसाब से पढ़ो, ठीक है ना। और आपको मतलब समझ रहे हो ना कैसे पढ़ना है वो आप समझ पा रहे होंगे। और इसके अलावा आपको लग रहा है कि नहीं आपको स्पीडली पढ़ना है, आपको अगले साल अटेम्प्ट देना है, तो आपको यही चीज़ें आपको हमारे ओनली आई ए एस जो हमारा PW only I A S channel है उस पर आपको मिलेंगी, वहाँ पर चीज़ें और स्पीड से हो रही हैं। क्लियर है? हर तरीके से PW आपके साथ है। आपको 26 को देना है, आपको 26 का अटेम्प्ट देना है, दिस चैनल इज बेस्ट. 25 भी देना है तो भी दिस चैनल इज बेस्ट, मैं तो कहता हूँ। लेकिन हाँ 24 देना है तो एक बार को आपको सोचना पड़ सकता है, तो आप जो दूसरा वाला हमारा PW only I A S है आप उस पर रेफर कर सकते हो, वहां पर आपको बहुत स्पीड से पढ़ाया जा रहा है, ठीक है ना। बट वीडियो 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 के चक्कर में मत रहा करो, क्योंकि वीडियो एक ही देखो, आग, आग भी देखनी है आपको अपनी, तो वीडियो एक देखो। इसके अलावा ऐसे थोड़ी है कि वीडियो के बिना पढ़ ही नहीं सकते, वीडियो नहीं आया तो आज हम बैठे हुए हैं साहब वीडियो नहीं आया आज पढ़ाई नहीं कर सकते। अरे भैया वीडियो नहीं आया तो कुछ और पढ़ो, पढ़ तो सकते हो ना। जरूरी थोड़ी है कि हर वक्त पढ़ाई करनी है तो मोबाइल ही होना चाहिए, वीडियो ही होना चाहिए तब पढ़ पाओगे। अरे एनसीईआरटी उठाओ, कोई और उठाओ, स्टैंडर्ड बुक उठाओ, पढ़ना शुरू कर दो, उसके नोट्स बनाना स्टार्ट कर दो। कहा ना मैं तुमको कि भाई आपको हम गाइड कर सकते हैं, लेकिन इतना वास्ट सिलेबस कवर करना है तो वो आपको कहीं ना कहीं अपनी मेहनत भी वहां लगानी पड़ेगी। कुछ और पढ़ो, पर पढ़ो और पढ़ने के जोन में रहो। बहुत क्रांतिकारी मत होना कॉलेज के अंदर। 3 बजे उठ के जा रहे हैं रात को, 2 बजे उठ गए जा रहे हैं, बाइक निकाल ली, 12 बजे निकल गए, लड़ाई लड़ने पहुंच गए, कोई फायदा नहीं इन सब चीज़ों का, कोई फायदा नहीं, पछताओगे। 3 साल का समय जो होता है ना, 4 साल का समय होता है, फुर्र हो जाता है, फुर्र, कैसे निकल जाएगा पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो कैसे स्टार्ट करें, आई थिंक ये सवाल आपको बहुत अच्छे से इसका जवाब मिल गया होगा और वही तरीका है। तो दोस्त चलिए मिलते हैं अपने अगले सेशन में हम लोग। That's all for today from my side. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।